आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi के फ़ोन में वाइब्रेशन वर्क नहीं कर रही है, यानी कि आपके फ़ोन की वाइब्रेशन काम नहीं कर रही है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अपने फ़ोन में आप सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे एक ऑप्शन आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में ऊपर आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और एक ऑप्शन आपको मिलेगा वाइब्रेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइब्रेट वाइल रिंगिंग या फिर वाइब्रेट when ringing का एक ऑप्शन आएगा। अगर आपका ये बंद रहेगा तो कॉल आने पर आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं होगा, ओनली रिंगटोन बजेगी। तो इसे आप चालू कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कॉल आने के टाइम आपका फ़ोन वाइब्रेट हो तो इसे चालू कर दीजिए। अब कॉल आने के टाइम आपके फ़ोन में यहाँ पर रिंगटोन के साथ एक वाइब्रेशन होगी, तो इस तरह से आप ये ऑन कर दीजिए। बट यहाँ पर ऑन करने के बाद अगर ये वर्क नहीं कर रही है तो अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद एक ऑप्शन ऊपर आपको मिलेगा अबाउट फ़ोन, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको चेक करना है अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया होगा तो यहाँ पर चेक फॉर अपडेट्स पर क्लिक करके आप अपडेट चेक कर सकते हैं। अपने फ़ोन को आपको नेट से कनेक्ट करना होगा, तो इस टाइप से यहाँ पर अगर अपडेट आया होगा तो आप अपडेट कर लीजिए। बट अगर अपडेट नहीं आया है तो यहाँ पर आप बैक आ सकते हैं। और अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी, यानी कि हार्डवेयर इशू होगा, इस वजह से आपके फ़ोन की वाइब्रेशन काम नहीं कर रही है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।